सो नमस्कार और स्वागत है आप सभी का ias point की 28 जुलाई 2020 की करंट अफेयर एनालिसिस सेशन में। और बात करें आज के डिस्कशन की, तो आज का डिस्कशन अपने आप में इसलिए भी अनोखा है क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक खुद अपने आप में एक रहस्य है, क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी प्रकृति से रिलेटेड है, यानी कि प्रकृति अपने आप में एक रहस्यमयी चीज़ है, यानी कि प्रकृति का अध्ययन और उसको लिखना और उसको समझाना शायद ही किसी के बस की बात हो या फिर किसी के लिए संभव की बात हो। यानी कि प्रकृति अपने आप में रहस्यों से परिपूर्ण है, यानी कि प्रकृति के संपूर्ण एस्पेक्ट को समझना, लिखना और तैयार करना शायद असंभव है। लेकिन फिर भी आज हम इस सेशन के अंतर्गत कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो कि प्रकृति से संबंधित हैं उसको समझेंगे, तैयार करेंगे और उसको याद रखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इसके डिस्कशन को, क्योंकि आज का जो दिन है वो अपने आप में इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है और महत्वपूर्ण है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस के बारे में। तो बात करें इसकी, तो इसकी हम सबसे पहले समझेंगे प्रस्तावना कि इसकी प्रस्तावना क्या है। तो प्रस्तावना के अंतर्गत हम यही पढ़ेंगे कि जल, जंगल और जीवन, इन तीनों तत्वों के बिना प्रकृति की कल्पना नहीं की जा सकती है। जंगल है तो वन जीव हैं और जल है तो जलीय जीवों का अस्तित्व है, और उससे भी ज़्यादा अहम हमारे जीवन का अस्तित्व है। देखिए आप सभी लोग जितने भी टॉपिक आज देखेंगे सभी चीज़ों से आप लोग भली भांति परिचित होंगे, लेकिन फिर भी एक लेखन शैली किस प्रकार होनी चाहिए, किस प्रकार आप लिखेंगे अगर इस टॉपिक पे आपको लिखना हो, तो इन्हीं सब चीज़ों की, यानी कि आपको राइटिंग स्किल की डेवलप राइटिंग स्किल में डेवलपमेंट करने के लिए ही आप इसको पढ़ें, इसको तैयार करें और लिखें, क्योंकि यदि आप लिखते हैं तो आपकी जो राइटिंग स्किल है वो कहने कहने का मतलब अपने आप में डेवलप होगी। यानी हम बात कर रहे हैं कि जल, जंगल और ज़मीन, ये तीनों के तत्वों के बिना प्रकृति की कल्पना नहीं की जा सकती। और जल है तो वन्य जीव है, और जल है तो जलीय जीवों का अस्तित्व भी है, और इससे भी ज़्यादा हम हमारे जीवन का अस्तित्व, क्योंकि हम माना जाता है कि पर्यावरण का, इस प्रकृति का सबसे अनोखी रचना मनुष्य है। तो दुनिया में सबसे समृद्ध देश की देश भी वही हुए हैं जहाँ जल, जंगल और जीवन पर्याप्त मात्रा में है। और बात करें हम अपने देश की, यानी भारत देश, तो वो नदियों, जंगल और अन्य जीवों के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध है। और हम जानते हैं कि प्रकृति बचेगी, बची रहेगी तभी जीवन बचेगा। और इसी के इसी के प्रति जागरूकता के उद्देश्य से हर साल 28 जुलाई को विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस भी मनाया जाता है। यानी कि प्रत्येक 28 जुलाई को विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस मनाया जाता है। और प्रकृति की रचना, प्रकृति की कृति और प्रकृति की जो भी कृतियां हैं वो अपने आप अनुपम है, अवर्णनीय अवर्णनीय है और अकथनीय है। यानी इसका कोई वर्णन नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी इसके छोटे मोटे एस्पेक्ट को प्रत्येक मनुष्य डिस्कस करता है, समझता है और तैयार रखता है। अब देखते हैं इसके कुछ महत्व को। विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस का महत्व क्या होता है कि इस दिवस के माध्यम से प्राकृतिक संसाधनों की सुरक्षा को लेकर दुनिया भर के लोगों के बीच जागरूकता पैदा की जाती है। एक स्वस्थ माहौल ही स्थिर और उत्पादक समाज की बुनियादी होता है और विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस भी ऐसे ही विचारों पर आधारित है। इस दिवस की महत्ता इसलिए भी है कि प्रकृति संरक्षण के जरिए मौजूदा और आने वाली पीढ़ियों का भविष्य सुरक्षित और कल्याण सुनिश्चित किया जा सकता है, क्योंकि हम जानते हैं यदि हम अपने प्रकृति को, अपने पर्यावरण को, अपनी पृथ्वी को सुरक्षित रखेंगे, उसका मतलब केयर करेंगे, तभी आने वाली पीढ़ियाँ हमारी इस पर रह सकेंगी और वो उनके रहने लायक माहौल बचेगा। देखते हैं आगे विश्व प्रकृति संरक्षण के कुछ प्रमुख उद्देश्य। इसके उद्देश्य क्या हैं? शायद आप लोग में से बहुत लोग समझ भी चुके होंगे कि इसका उद्देश्य क्या हो सकता है। सिंपल सी बात है, देखते हैं उसको। विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस का उद्देश्य प्रकृति के संरक्षण के लिए जरूरी कदम उठाना है, क्योंकि प्रकृति में असंतुलन होने के कारण ही हमें अनेक प्रकार की आपदाओं का सामना करना पड़ता है। सभी लोग जानते हैं ग्लोबल वार्मिंग, महामारियाँ, प्रकृति आपदा, प्राकृतिक आपदा, तापमान का अनियंत्रित होना और बढ़ता जाना आदि समस्याएँ प्रकृति में असंतुलन के कारण ही पैदा होती हैं। ये सब समस्याओं से आप सभी अवगत होंगे। और देश में हम जानते हैं कि ऑलरेडी इस समय कोरोना महामारी से संपूर्ण विश्व जूझ रहा है और कई राज्य भी, अगर भारत की बात करें तो वो प्राकृतिक आपदा जैसे बाढ़ से ऑलरेडी जूझ रहे हैं और हम छोटे-छोटे प्रयासों से प्रकृति का संरक्षण करते हैं, क्योंकि जो भी प्राकृतिक आपदाएं आती हैं वो सिखाती हैं कि आपको किस प्रकार प्रकृति के साथ संतुलन बना के ही चलना है, क्योंकि प्रकृति का संतुलन जब बिगड़ता है तो अपने आप को संतुलित करने के लिए वो खुद अनेक प्रकार के कदम को उठाती है। देखते हैं अगले एस्पेक्ट को। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में कई प्रजाति के जीव जंतु एवं वनस्पति विलुप्त हो रहे हैं। विलुप्त होते जीव जंतु और वनस्पति की रक्षा का विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस पर संकल्प लेना ही इसका प्रमुख उद्देश्य है। यानी कि मनुष्य अपने विकास के चलते अनेक प्रकार की एक्टिविटी करता है और उस एक्टिविटी के अंतर्गत ही अन्य जो जीव जंतु हैं उनका मतलब कोई भी केयर न करते हुए आगे बढ़ता है, जिसके कारण उनका विलुप्त हो जाना संभव स्वाभाविक हो जाता है और इसके कारण अनेक प्रकार की प्राकृतिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो इस प्रकृति संरक्षण दिवस का जो प्रमुख जो सूत्र है या प्रमुख संकल्प कहें तो यही है कि सभी जीव जंतुओं को आपसी सामंजस्य के साथ निर्वहन निर्वहन करवाना ही इस विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस का प्रमुख उद्देश्य है, संकल्प है। बात करें इसकी अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों की तो इसमें सबसे पहला जो फैक्ट है वो अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ यानी international union for converse conservation of nature प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए समर्पित एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। कौन? ये अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ। संगठन का एक घोषित लक्ष्य विश्व की सबसे विकट पर्यावरण और विकास संबंधी चुनौतियों के लिए व्यवहारिक समाधान खोजने में सहायता करना है। किसका? जो अभी जस्ट आप पढ़े हैं, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ का। संघ, यह संघ विश्व के विभिन्न संरक्षण संघों के नेटवर्क से प्राप्त जानकारी के आधार पर लाल सूची रेड चार्ट प्रकाशित करती है, जो विश्व में सबसे अधिक संकटग्रस्त प्रजातियों को दर्शाती है। यानी कि विश्व में जो भी प्रजाति सबसे अधिक संकटग्रस्त होती है तो उनको वो रेड सूची में, लाल सूची में प्रकाशित करके उनको हाईलाइट करती है कि ये जो जीव है, ये जो सिस्टम है, कहीं ना कहीं विलुप्त की तरफ आगे बढ़ रहा है, कृपया आप सभी इस पर अपना ध्यान आकर्षित करें। तो ये एक प्रमुख उद्देश्य है किसका, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की। देखते हैं अगला एस्पेक्ट कि पर्यावरण संरक्षण का समस्त प्राणियों के जीवन तथा धरती के समस्त प्राकृतिक परिवेश से घनिष्ठ संबंध है। प्रदूषण के कारण सारी पृथ्वी दूषित हो रही है और निकट भविष्य में मानव सभ्यता का अंत भी दिखाई दे रहा है। बिल्कुल जायज़ सी बात है। इस स्थिति को ध्यान में रखकर सन 1992 में यानी उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील में विश्व के एक सौ चौहत्तर देशों का पृथ्वी सम्मेलन आयोजित किया। यहाँ से आप एक क्वेश्चन याद कर सकते हैं कि उन्नीस सौ बानवे में जो है पृथ्वी सम्मेलन आयोजित किया, किया गया था, जिसमें एक सौ चौहत्तर देशों ने पार्टिसिपेट किया था। इसके पश्चात सन 2002 में जोहान्सबर्ग में पृथ्वी सम्मेलन आयोजित कर विश्व के सभी देशों को पर्यावरण प्रकृति संरक्षण पर ध्यान देने के लिए अनेक उपाय सुझाए गए। वस्तुतः पर्यावरण प्रकृति के संरक्षण से ही धरती पर जीवन का संरक्षण हो सकता है, अन्यथा मंगल ग्रह आदि ग्रहों की तरह पृथ्वी यानी धरती का जीवन चक्र भी एक दिन समाप्त हो जाएगा। बिल्कुल फैक्ट है। देखते हैं इस इसको संरक्षित करने के कुछ प्रमुख उपायों को। तो बात करें संरक्षण के उपाय की, तो पहला है जंगलों को आप न काटें, जायज़ सी बात है। कार्बन जैसी नशीली उत्पादन गैसों का उत्पादन बंद कर दें। नेक्स्ट एस्पेक्ट, उपयोग किए गए पानी का चक्रीकरण करें यानी रिसाइकिल करें। जमीन के पानी को फिर से स्तर पर लाने के लिए वर्षा के पानी को सहेजने की व्यवस्था करें यानी सब वर्षा जल संरक्षण। ध्वनि प्रदूषण को सीमित करें तथा प्लास्टिक के लिफाफे छोड़ें, रद्दी कागज़ के लिफाफे या कपड़े के थैले का इस्तेमाल करें, जो कि इस समय ट्रेंड में भी चल रहा है हमारे कंट्री में, स्वच्छ भारत मिशन। आज के इंटरनेट के युग में हम अपने सारे बिल का भुगतान ऑनलाइन करें तो इससे न सिर्फ हमारा समय बचेगा बल्कि कागज़ के साथ साथ पेट्रोल डीजल भी बचेगा और पृथ्वी के संरक्षण में अपना महत्वपूर्ण योगदान भी देगा। प्रकृति से धनात्मक संबंध रखने वाली तकनीकों का उपयोग करें, जैसे जैविक खाद का उपयोग करें, डिब्बा बंद पदार्थों का इस्तेमाल कम करें। तो ये रहे कुछ प्रमुख उपाय हमारे प्रकृति के संरक्षण के। तो अब हमने पढ़ा महत्व, उद्देश्य, कार्य तथा उसके प्रभाव। ये रहे आज के विश्व प्रकृति संरक्षण से संबंधित कुछ प्रमुख फैक्ट, आस्पेक्ट और उससे संबंधित महत्वपूर्ण बातें। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा, आपने इसको तैयार भी कर लिया होगा और अगर आपको समझ में आया तो बिल्कुल कमेंट में बताएँ कि हाँ आपको समझ में आया। तो आज के लिए प्रतिदिन ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को लेके हम सभी हम आप सभी के सामने प्रस्तुत होंगे। जैसे हमने पिछले दिनों में आप सभी को नए नए टॉपिक से अवगत कराया है, तो यदि आपको लगता है कि इस टॉपिक पे डिटेल फॉर्म में चर्चा होनी चाहिए तो आप उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि हाँ इस टॉपिक पे भी चर्चा होनी चाहिए फुल डिटेल फॉर्म में, तो हम उसको अवश्य आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, अगले दिन फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक और एक नए एस्पेक्ट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।